अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम Ahmad Latif ghumman है। तो चलिए एक और पीसी मैंने अनबॉक्स तो ऑलरेडी मैं कर चुका हूँ, सोचा आप लोगों के साथ शेयर करता चलूँ। ये पीसी है मेरे पास एक all-in-one है ये, और ये HP का है, और HP all in one twenty seven, और इसका मॉडल कुछ B207 ऐसा कुछ था। तो मैं इसको ऑलरेडी अनबॉक्स कर चुका हूँ, तो मुझे unboxing की वीडियो बनानी थी, लेकिन एमरजेंसी में मैंने इसको अनबॉक्स कर दिया। तो सोचा आप लोगों को अभी इसके बारे में बताता चलूँ। तो सबसे पहले ये देख लीजिए जहाँ पे मैंने इसको रखा है, ये एक वेटिंग रूम बनाया हमने, तो बिज़नेस बिज़नेस जो ऑफिशियल्स आते हैं हमारे पास उनके लिए। तो ये देखिए यहाँ पे एंट्रेंस है, मेन गेट वहाँ पे सामने, उसके या साथ में आपको यहाँ पे बेंच नज़र आ रहा है, वुड का बना हुआ है, सॉफ्ट है, उसके ऊपर लेदर की कुशिंग हुई है। उसके बाद ये एक पड़ा हुआ है सोफ़ा, साथ में ये है, और इस साइड पे भी है, और यहाँ पे वुड प्लाई का काम हुआ है। और इसी तरह यहाँ पे अगर देखें आप तो डेकोरेशन है यहाँ पे, आपको मैं क्लियर यहाँ से थोड़ा सा दिखा देता हूँ, ये देखिए। और ये साथ में हमारा डेस्क पड़ा हुआ है जिस पर हमने पीसी रखा हुआ है all-in-one, और साथ में एक आई थिंक हंड्रेड इंच की है ये स्क्रीन। और चलिए हम टॉपिक पे चलते हैं। तो मैं इसका दिखाता हूँ आपको, इसका पावर बटन ये यहाँ पे है, मैं इसको पावर ऑन कर देता हूँ। तो मैं बेसिकली लेट हो गया था इसकी वीडियो क्रिएट करने के लिए, मुझे इमरजेंसी में इसको ऑन करना पड़ा। तो ये देखिए ये सिस्टम ऑन हो चुका है। तो लीजिए ये इसका मेन डिस्प्ले Windows 10 इस पर इंस्टॉल है। और अगर इसके बारे में मैं आपको बताऊं तो ये देखिए ये Core i7 है और ये एट जनरेशन है Intel का, ये इसका देखिए। और इसी तरह दूसरी साइड पे ये देखिए BANG & OLUFSEN। और इसी तरह अगर मैं इसको लॉगिन करता हूँ यहाँ से, तो लीजिए हम लॉगिन कर चुके हैं इसमें। और इसके साथ ये हमने एक वॉइस ओवर आईपी है यहाँ पे सिस्को का, ये अटैच किया है। बेसिकली इसका हमने अलहदा से एक सर्वर बनाया हुआ है जहाँ से हम इसको एक्सटेंशन के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं। आउटगोइंग मोबाइल पे और एक्सटेंशन पे सभी अवेलेबल है। इसके बारे में हम बाद में डिस्कस करेंगे। इसका मैं ऑलरेडी सर्वर क्रिएट कर चुका हूँ और ये कनेक्ट भी कर चुका हूँ। तो चलिए सिस्टम पे चलते हैं। इसकी स्पेस के बारे में अगर देखें सबसे पहले तो ये टच सिस्टम है और इसकी प्रॉपर्टी मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे। तो ये देखिए यहाँ पे आपको नज़र आ रहा होगा, ये इसका डिवाइस स्पेसिफिकेशंस है, HP ENVY All in one PC है और साथ में ये इसका डिवाइस नेम लिखा हुआ है, यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं। और ये Intel Core i7 है और ये eight seven zero zero T, यानी ये एट जनरेशन का है। मैंने आपको पहले बताया था कि आपको आपके पीसी का जनरेशन आप किस तरह से मालूम कर सकते हैं। खैर ये देखिए ये जो फर्स्ट डिजिट होता है ये ज़ाहिर करता है कि आपके डिवाइस का मतलब जनरेशन कौन सी है। और इसमें two point four zero gigahertz का प्रोसेसर है। इसी तरह इंस्टॉल देखें, RAM इंस्टॉल जो है वो सिक्सटीन जी बी है।
तो उसके अलावा ये सब चीज़ें यहाँ पे बताई हुई हैं, विंडो स्पेसिफिकेशंस हैं यहाँ पे। तो इसको मैं क्लोज़ करता हूँ। अगर मैं इसको बताऊँ आपकी डिवाइसेस इसके ड्राइव के बारे में के बारे में, इसमें बेसिकली दो डिवाइसें हैं बिल्ट इन है, ये सिस्टम में साथ ही आया था, रिक्वायर जो हमने की थी। ये फर्स्ट वाली जो है ये 500 हंड्रेड जी बी की है और ये एस एस डी है, और जो लेटेस्ट है मतलब आज का रिक्वायर है ये अच्छे सिस्टम्स के लिए। और ये जो वन टी बी के अलहदा से है ये मतलब एच एच डी है, हार्ड डिस्क ड्राइव है ये। तो इसी तरह इसमें 1.5 T B RAM hard drive है। तो इसके साथ मैं अगर बताता चलूँ, ये कीबोर्ड माउस आ जाएगा। उसके बाद ये देखिए, ये कीबोर्ड माउस है और कीबोर्ड और ये माउस बहुत अच्छा लग रहा है, प्यारा है ये वैसे। तो अगर मैं आपको बारे में इसके बारे में बताऊँ तो ये ऊपर साइड से है प्लास्टिक, बैक साइड से भी प्लास्टिक है, लेकिन ये इतना हैवी है कि आपको लगेगा कि ये एलुमिनियम वगैरह का या किसी सॉलिड मतलब चीज़ से बना हुआ है। इसी तरह माउस भी है। और इसके लिए जो पहले हम unboxing करते थे उसमें ये होता था कि कीबोर्ड माउस के लिए हमें अलहदा से एक ब्लूटूथ होती थी, उसको प्लग इन करना पड़ता था यूएसबी पोर्ट में। इसमें ऐसा कोई सिस्टम नहीं है। तो इसकी जो ब्लूटूथ कनेक्टिविटी है वो डायरेक्टली बिल्ट इन है इसके सीपीयू में। ये बेसिकली इसका सीपीयू है। और इसमें एक जो बड़ी अच्छी चीज़ है, हमें जो साउंड करना होता है मतलब कवर, उसको उसके लिए उन्होंने यहाँ पे एक बनाया हुआ है। ये देखिए, अगर मैं इसको मूव करता हूँ तो यहाँ पे आपको दिखेगा। ये एक बड़ी अच्छी चीज़ है, मतलब आप बैठे बैठे इसको साउंड अप एंड डाउन कर सकते हैं। तो आई थिंक इस वीडियो के लिए इतना हो काफ़ी है। तो मैं आपको बाहर का वेदर दिखाऊं, बहुत रोमांटिक किस्म का है। तो इसके unboxing के बारे में आपको पता चलो, इसको मैंने अनबॉक्स किया। इसका बेसिकली इसका जो मतलब कार्टून था जिसमें ये पैक था वो भी बड़ा एकदम सेक्सी किस्म का था, लेकिन मैं इसको अनबॉक्स कर चुका हूँ इसलिए मैं उसको नहीं दिखा सकता, लेकिन मैं उसका स्क्रीनशॉट इसमें ऐड कर दूँगा। तो आई होप आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। थैंक्स फॉर वाचिंग। फ़ी अमान अल्लाह हाफिज़। मुझे आप लोगों की सपोर्ट की ज़रूरत है तो सपोर्ट कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड के साथ भी शेयर कीजिएगा। तो एक दो दिन में मैं और भी कुछ 11 जनरेशन के मेरे पास पीसी आए हैं, मैं उनको भी unboxing करूँगा। बेसिकली मैं कर चुका हूँ, तो उनकी भी मैं वीडियो जल्दी से अपलोड कर दूँगा। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।